हेलो दोस्तों, Matel Mechanical यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज आज का इस वीडियो में मैं ये बात करने वाला हूँ glamour की किक कैसे फिटिंग करते हैं। तो गाइज देखिए ये है उसकी किक और इस किक को कहाँ पे रखना है। देखिए ये है उसका कट, यहाँ फंसाना है। तो गाइज देखिए इस ये मैं गियर बॉक्स फिटिंग कर रहा हूँ, इसलिए किक का आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो गाइज देखिए इस किक को इस तरह फिटिंग करना है और देखिए ये उसका जो कट है उस पर उसको फंसा देना है। देखिए और इस तरह घुमा के भी चेक कर लेना चाहिए और इस किक को इस तरह लगा देना चाहिए। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, देखिए उसका क्लच कवर पे जाना है। तो देखिए गाइस आज का इस वीडियो में मैं ये बताने वाला हूँ उसका किक का सेटिंग कैसे करते हैं और किस तरह फिटिंग किया जाता है, आपको दिखना है। तो गाइस देखिए ये है उसकी किक शाफ्ट और ये है उसकी क्लच शाफ्ट। देखिए क्लच शाफ्ट इस तरह घुमाना है और इसमें किक शाफ्ट में कोई टाइमिंग नहीं आता, कोई डॉट का भी निशान नहीं आता। तो गाइस कैसे फिटिंग करना है मैं आज को इस वीडियो में आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइस देखिए आपको क्या करना है, तो ये जो प्लास्टिक वाला बूश है सबसे पहले लगा देना है। देखिए इस तरह प्लास्टिक वाला बूश लगा देना है और देखिए ये है उसका डॉग। देखिए इस डॉग को इस तरह लगा देना है और गाइस देखिए जहाँ रुके वहाँ डॉग को लगाना है। देखिए इस तरह लगा देना है। उसके बाद गाइस आपको क्या लगाना है मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए ये है उसकी किक स्प्रिंग और ये बड़ा वाला प्लास्टिक वाला बुश। देखिए इस तरह वही बुश को लगा देना है। उसके बाद गाइस देखिए ये उसकी जो स्प्रिंग है वो किक स्प्रिंग उसको बोलते हैं, वो किक स्प्रिंग। तो गाइस देखिए किक स्प्रिंग को किक डॉग में लगा के उसको ऊपर की तरह खींचना है। देखिए इस तरह मैं आपको दिखाता हूँ लाइव। तो गाइस देखिए स्पेस की मदद से देखिए उसको ऊपर की तरह अटैच कर देना है। देखिए इस तरह। तो गाइस देखिए किक स्प्रिंग को इस तरह लगा देना है। तो गाइस देखिए hero glamour में इस तरह किक को फिटिंग किया जा सकता है और किक स्प्रिंग को इस तरह लगाया जाता है। तो गाइस देखिए यही सही तरीका है, इसमें कोई किक का डॉट का निशान नहीं आता और स्प्रिंग को इस तरह लगाया जाता है। तो गाइस देखिए ये था किक का वीडियो मैंने आपको दिखाया। और इस लगाने के बाद आपको किक का टाइमिंग चेक कर लेना चाहिए कि किक का कहीं टेंशन है या नहीं। देखिए इस तरह किक लगा के आपको चेक कर लेना चाहिए। देखिए किक आसानी से ऊपर की तरह आ रही है, यानी कि उसका किक सही फिटिंग हो गया है और उसका टेंशन भी सही है। तो गाइस देखिए यही था वीडियो। तो गाइस देखिए हमारी वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते वीडियो हम बनाएंगे।